खगड़िया जेल में दो गुटों के बीच आपसी संघर्ष में एक कैदी की मौत हो गई है। मृतक कैदी सहरसा जिले का है और बेलदौर थाना इलाके में हुए एक अपराध के मामले में जेल में बंद था। वहीं मृतक कैदी के परिजन जेल प्रशासन पर मिलीभगत कर हत्या का आरोप लगा रहे हैं। मंडल कारा खगड़िया की सुरक्षा व्यवस्था पर एक बार फिर सवालिया निशान खड़ा हो गया है। जेल के अंदर कैदियों के दो गुटों के बीच एक बार फिर झड़प हुई, जिसमें सहरसा के सोनवर्षा निवासी राजन कुमार नामक कैदी की मौत हो गई। बता दें कि खगड़िया जेल में कई बार दबंग कैदियों के द्वारा आम कैदियों की पिटाई का इतिहास रहा है और पूर्व में भी कई बार जेल के अंदर खूनी संघर्ष हुआ है। वैसे ये मामला उन मामलों से अलग है, लेकिन जिस तरह से जेल के अंदर कैदियों के बीच आपस में मारपीट होती है और मारपीट में एक शख्स की हत्या कर दी जाती है, कहीं ना कहीं जेल प्रशासन की सुरक्षा व्यवस्था पर बड़ा सवाल खड़ा करता है। मिली जानकारी के अनुसार मृतक कैदी राजन कुमार पिता नंदकिशोर सिंह सहरसा जिले के सोनवर्षा थाना इलाके के बन्नीवासा का रहने वाला है। विगत चार माह पूर्व खगड़िया जिले में मोटरसाइकिल छिनतई के एक मामले में खगड़िया पुलिस के दबाव में उसने आत्मसमर्पण कर दिया था। तब से वो खगड़िया जेल में बंद था। मृतक की पत्नी जूली के मुताबिक कल रात ही जेल में उसके पति की पीट पीट कर हत्या कर दी गई और बात दबाने के लिए उसे अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां उसे मृत घोषित कर दिया गया। मृतक कैदी की पत्नी जूली और अन्य परिजनों के मुताबिक जिस मामले में राजन जेल में बंद था, पुलिस दबिश के कारण उसने आत्मसमर्पण किया था। परिजनों के मुताबिक राजन की सुरक्षा को लेकर के ही परिवार वालों ने राजन को आत्मसमर्पण के लिए दबाव बनाया था, लेकिन उल्टे जेल प्रशासन और कैदियों की मिलीभगत से उसकी हत्या कर दी गई। मृतक की पत्नी जूली ने बताया कि उसके पिताजी कल भी मिलने के लिए राजन से आए थे, लेकिन जेल प्रशासन ने उन्हें मिलने नहीं दिया और आज अहले सुबह सूचना आई कि राजन की हत्या हो गई है।
लड़े वाला लोग नहीं छै, फोन नहीं करे रहे।
क्या नाम था उनका? क्या नाम था?
राजन नाम था।
राजन नाम था। किस जुर्म में वो जेल गए थे?
हाँ। वैसे उसको शक के आधार पर जेल अथी कर दिए, मतलब साथी संग घूमने के लिए गए थे, वैसे कहीं करम हो गए, अथी कर दिए, रोड क्राइम में बस नाम दे दिए उसको। तो बन्नी बसा।
कहाँ घर हुआ उनका? बन्नी बासा, बेलदौर घर है।
हाँ, बेलदौर। हाँ।
मामला था जेल में की कहै छै हाजिरी हुआ था।
हम्म।
इस, इसी है इसका पत्नी, दू गो बाल बच्चा छै, दू गो बेटिए छै। हो बाबू, मार देलकै हमरा बेटा के।
दूगो बेटी है लड़े।
बहरहाल जो भी हो, इतना तय है कि कैदी राजन की जेल में पीट पीट कर हत्या के बाद एक बार फिर खगड़िया जेल की सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़े होने लगे हैं, क्योंकि ये पहला मामला नहीं जब जेल प्रशासन की कुव्यवस्था उजागर हुई है। ये हालत तब है जबकि एक पर एक दुर्दांत अपराधी खगड़िया जेल में बंद है। जेल प्रशासन की लापरवाही कहीं से सुरक्षा मानकों को पूरा करती हुई नहीं प्रतीत हो रहा है। वैसे पूरे मामले को लेकर ना ही जेल प्रशासन और ना ही जिला प्रशासन के अधिकारी कुछ बोलने के लिए तैयार है। खगड़िया से आशीष की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।